So hello guys, welcome करता हूं आपके अपने चैनल क्रिप्टो विद ZK में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं pi network के एक बहुत ही बड़े अपडेट के ऊपर। फ्रेंड्स, ये अपडेट आज ही आया था और मैं इस अपडेट के ऊपर वीडियो बना के ले आया हूं। गाइस, हमारे चैनल पर आपको Pi network, B network, time stop और ईगल नेटवर्क से रिलेटेड हर एक अपडेट टाइम टू टाइम मिलता रहता है। तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप पहली बार आए हो तो। फ्रेंड्स, अब हम अपने pi network हमने ओपन कर लिया है। अब मैं आपको बताऊँगा कि वो अपडेट क्या है। फ्रेंड्स, अगर आप पाई कॉइन की माइनिंग करते हैं तो आपको हर एक अपडेट को जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है, तभी आप आगे चल के इससे बहुत तगड़ा प्रॉफिट ले सकते हैं। गाइज, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप पूरी वीडियो देखिएगा। तो पाई कोर टीम की तरफ से आज सुबह ही एक मैसेज आया था, वो मैसेज मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज, ये है वो मैसेज जो कि पाई टीम की तरफ से आया था। फ्रेंड्स, ये जो टेलीग्राम चैनल है इनका, जहाँ पर 1 मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट, 1 मिलियन से ज़्यादा ही सब्सक्राइबर इनके कंप्लीट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊंगा Pi network is not running and ये आज जो इनका मैसेज आया, इस मैसेज में ये बताया गया है कि आपको कहीं भी अपने पाई अकाउंट को किसी भी वेबसाइट में लॉगिन नहीं करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज के टाइम में बहुत ज़्यादा ऐसा फेक चीज़ हो रही है जिसमें आपको बहुत से ऐसी साइट आ रही हैं जो कि साइट आपसे कह रही हैं कि अगर आप इस साइट में अपने पाई अकाउंट को लॉगिन करते हैं तो यहाँ से आप अपने पाई को ट्रांसफ़र कर लेंगे, आप अपने पाई को बेच देंगे। और भी बहुत से लोग आपसे कह रहे हैं कि आप लोग हमें पाई सेल कर दिए और फ्रेंड्स आपको उसके बदले वो आपको ये देंगे वो देंगे, ऐसी बहुत सी लोग आपको कह रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ऐसा नहीं करना है। वो लोग आपको सिर्फ और सिर्फ बेवकूफ़ बना रहे हैं, वो लोग फेक हैं, वो लोग स्कैम हैं, वो आपके साथ चीटिंग कर रहे हैं। और बहुत सी ऐसी वेबसाइट भी आई हैं जो कि पाई को साथ जो है फ्रेंड्स वो स्कैम कर रही है। क्योंकि गाइस, pi network जो है वो पूरी दुनिया में बहुत अपना लोहा मनवा चुका है और pi network के बहुत ज़्यादा यूज़र्स हो गए हैं और इसके साथ साथ pi network के पीछे बहुत से स्कैमर्स भी पड़ गए हैं जो कि फ्रेंड्स pi network के साथ स्कैम करना चाहते हैं, pi network के यूज़र्स के साथ स्कैम करना चाहते हैं। यानी कि pi network के जो यूज़र्स हैं जो अपडेट से वाकिफ़ नहीं रहते, वो उनसे उनके पास ऐसा मैसेज जाता है स्कैमर्स का कि इस साइड में आप लॉगिन करिए, यहाँ से आप अपने पाई को विड्रॉ कर सकते हैं, आप यहाँ से अपने पाई को सेल कर सकते हैं, आप इस अकाउंट में लॉगिन करिए, आप अपना पासवर्ड बता दिए, ऐसी कुछ आपसे पूछ लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको pi network से रिलेटेड कोई भी जानकारी किसी को भी नहीं देनी है, ना आपको अपना प्राइवेट की किसी को देना है जो आपने संभाल के रखा है वॉलेट बनाते वक्त, वो आपको प्राइवेट की किसी को भी नहीं देनी है, अपने पास सेव करके रखनी है। अदर कोई भी साइड में नहीं डालनी है। कोई साइड आपसे कहती है कि आपका वॉलेट जो है हम दे देंगे, हम आपको वॉलेट में सारे आपके पाई भी भेज देंगे, उसके लिए आप अपनी प्राइवेट की दी है तो आप प्राइवेट की देते हैं तो आपका वॉलेट हो गया हैक। तो फ्रेंड्स, आपको ऐसा नहीं करना है, आपको अपनी वॉलेट की संभाल के रखनी है और इसके अलावा आपको वही ऑफिशियल अपडेट मानना है जो कि pi network के अंदर हो। और फ्रेंड, बहुत से वेबसाइट ऐसा भी कह रही है कि पाई लिस्टिंग हो गया, पाई लिस्ट हो गया है और इसके साथ साथ इसको आप बेच भी सकते हैं। और बहुत से लोग भी ऐसे कह सकते हैं, कह रहे हैं कि मैं पाई कॉइन को ख़रीद रहा हूँ, आप मुझे भेज दिए। और बहुत से लोग जो आपके वॉलेट में जो पाई आए हैं, जो कि आपके वॉलेट में टेस्टेड नेट पाई हैं, वो टेस्ट नेट है, वो किसी काम के नहीं है, बेकार हैं। बहुत से लोग आपसे को उससे भी बेवकूफ़ बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस अपडेट में यही बताया गया था कि आपको किसी भी तरह थर्ड पार्टी को आपको इस्तेमाल नहीं करना है, ना थर्ड पार्टी में आपको pi network को लॉगिन करना है, ना थर्ड पार्टी में जाके आपको कोई भी एक्टिविटीज़ करनी है, पर वो pi network की तरफ की आपको कोई भी एक्टिविटीज़ थर्ड पार्टी में नहीं करनी है। अगर आप लोग ऐसा करते हैं तो आपका pi network, आपको जो पाई अकाउंट है वो हैक हो सकता है और उसके साथ आपका वॉलेट भी हैक हो सकता है। अगर आप ऐसी हरकत करते हैं तो आपको कोई भी ऐसी हरकत नहीं करनी है, आपको सिर्फ pi network पर ही ध्यान देना है, उसके ऑफिशियल अपडेट पर ही ध्यान देना है। उनका अभी तक आपने टेलीग्राम नहीं ज्वाइन करा है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, ट्विटर पर ज्वाइन कर लीजिएगा, हर जगह आप उन्हें फॉलो कर सकते हैं। लेकिन आपको जो बातें हैं वो पाई में नहीं देखनी है। लोग आपसे कहेंगे पाई की वैल्यू ये है वो है, आपको कहीं नहीं देखना, आपको सिर्फ इसमें देखना है। लोग आपसे कहेंगे पाई कॉइन लिस्ट हो गया है, तो फ्रेंड्स पाई कॉइन जो है वो काफ़ी जगह लिस्ट हो गया है, लेकिन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि पाई कॉइन लिस्ट हुआ है या लिस्ट पाई कॉइन को लिस्ट करा गया है। मैं इसकी सच्चाई फ्रेंड्स आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय, टाटा, टेक केयर।